Hey guys, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम अतुल शर्मा, सबका स्वागत करता हूँ। तो काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं बनाई थी यार, मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, वायरल फीवर हो गया था, तो पता ही नहीं चल रहा था क्या हो रहा है क्या लाइफ में। ग्यारह तारीख से तबीयत ख़राब हो रखी थी और बीच में साइकोमेट्रिक टेस्ट था, वो भी देने बड़ी मुश्किल से आया था मैं। जलंधर मेरा था सेंटर ना, उसके बारे में बताऊँगा किसी अलग वीडियो में। तो वो देने आया, फिर भी तबीयत ख़राब ही चल रही थी, लगभग ठीक ठाक था, था अभी भी मतलब लग रहा है काफ़ी वीकनेस सी है बॉडी में। चलो बट बैक टू यूट्यूब, कुछ ना कुछ तो बनाते रहना चाहिए। तो आज मैं बताने वाला हूँ आपको, काफ़ी दिनों से सोच रखा था इस वीडियो के बारे में कि RRB PO clerk के बारे में, जो कि मेरा बहुत अच्छा एग्जाम गया था, उसके बारे में एक पूरी चीज़ बताऊं कि आप अब जो टाइम बचा है, हालांकि कुछ लोग अभी शुरू करना चाहते होंगे, है ना, कुछ लोग पहले से पढ़ रहे होंगे, तो आने वाले टाइम में आप क्या कर सकते हैं, कैसी स्ट्रैटेजी यूज़ कर सकते हैं जिससे आपका एग्ज़ाम बहुत शानदार हो और आपका जो सिलेक्शन हो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट हो। ठीक है जी, तो चलिए बात करते हैं क्या आप कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपको जब भी कोई प्रिपरेशन स्टार्ट करनी होती है तो आपको एक मॉक टेस्ट लगाना चाहिए। ठीक है, तो आप मॉक टेस्ट लगाना चाहिए क्योंकि वहाँ पे आप एनालाइज करते हो अपने आप को कि आपने कितना आता है आपको और कहाँ तक पहुँचने की ज़रूरत है। तो उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि प्रैक्टिस मॉक का मॉक टेस्ट लगा लीजिए आप। बहुत शानदार मॉक टेस्ट होते हैं, जैसे मैंने कहा आपको, और थोड़े हायर साइड पे होते हैं जो कि आपकी हेल्प करते हैं आपको एनालाइज करने में अच्छे से। ठीक है, तो उसके लिए मैं आगे करूँगा, आप एक काम, मैं इसका लिंक भेज दूंगा, इसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा लिंक, और साथ ही साथ कमेंट में भी पिन कर दूंगा लिंक का। फ्री मॉक टेस्ट है RRB PO का, उसको लगाइए और एनालाइज करिए कि आप कहाँ पर हैं। पहले तो वो चीज़ देखिए, जब आपको पता लगे कि आप कहाँ पर है, फिर हम प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो प्रिपरेशन में सबसे पहली चीज़ तो ये कि आप हर एक सब्जेक्ट का सिलेबस अच्छे से कंप्लीट करिए, प्री लेवल का complete syllabus of all the subjects of prelims from basics, basics से तैयारी करिए। अब हर एक सब्जेक्ट को कैसे पढ़ना है कैसे नहीं पढ़ना है, इसके लिए मैंने तीन अलग अलग वीडियो बनाई हुई हैं, क्वांट के लिए, रीजनिंग के लिए, इंग्लिश इंग्लिश के लिए, और तीनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, वहाँ पर जाके उसको देखिए अच्छे से, वो आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। बाकी मोटा मोटा मैं बताऊँ आपको तो आपने क्या करना है, आपने एक टीचर देखना है जो भी आपको अच्छे लगते हैं, उन टीचर से आपने एक सब टॉपिक पढ़ना है, उस टॉपिक के बाद आपने क्वेश्चंस करने हैं और मतलब उस क्वेश्चन करने हैं, उस टॉपिक के क्वेश्चंस करने हैं, ऐसे फिर नेक्स्ट टॉपिक पढ़ना है, फिर उस टॉपिक के क्वेश्चन करने हैं, ऐसे आपने करते करते चले जाना है और सारा सिलेबस कवर कर लेना है प्री का। और जैसे ही आपका सिलेबस खत्म होता है प्री का, फिर आपने फोकस करना है मेंस पर, और मेंस पे आपने फोकस करना है, फिर आपने क्या करना है मेंस की रीजनिंग पे और क्या कहते हैं उस पर फोकस करना है। ठीक है, मेंस के लिए मैं बुक बताता हूँ आपको, दो बेस्ट बुक है मैं बताता हूँ हमेशा, एक तो हाई लेवल डी आई और एक हाई लेवल पजल्स। ठीक है, और ये दोनों बुक आपको पीडीएफ मिल जाएंगी मेरे ग्रुप में, आज ही टेलीग्राम ग्रुप में, वहाँ पे मैं दे देता हूँ, और वहाँ पे ऑलरेडी होगी वरना मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। और इसके लिए एस क्वांट, एस रीजनिंग और एस इंग्लिश आप बुक यूज़ कर सकते हो प्री की और उसके प्रिपरेशन के लिए दौरान। ठीक है, अब बात करते हैं, ये आपने सॉल्व कर ली दोनों बुक्स, ठीक है। और प्री की प्रिपरेशन जब आप करते हो उसके लिए आपको मिनिमम दो महीने या मैक्सिमम दो महीने, मिनिमम मैक्सिमम कुछ भी मान लो आप, तो दो महीने से ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगना चाहिए। और दो महीने में आपने सिलेबस कंप्लीट करना है, आप टारगेट बना लीजिए जब भी आपको बनाना जिस हिसाब से, पर आपको दो महीने में सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए। और लगभग बीस दिन एग्जाम खड़े हों उससे पहले आप ये दोनों बुक सॉल्व कर लीजिए, हाई लेवल पजल और हाई लेवल डी आई, ये आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर देंगे। इसमें क्या है कि प्री की लेवल भी बहुत ज़्यादा डी आई है और प्री लेवल की पजल बहुत ज़्यादा है, और ये आपकी बहुत अच्छी हेल्प करेंगे प्री के लिए, मेंस के लिए भी, ये वाले जो दोनों बुक्स बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। और जब बस बीस दिन बचे हों, आपने मॉक्स लगाने स्टार्ट कर देना है प्री के, दो तीन चार जितने भी आप लगा पाओ दिन में, जितने ज़्यादा लगा पाओगे उतनी ज़्यादा आपकी हेल्प रहेगी एग्जाम में, ठीक है जी। क्योंकि देखो आरआरबी का जो एग्जाम है मोस्टली स्पीड के बारे में, जितना आप स्पीड क्या कहते हैं गेन कर लोगे उतनी आपकी हेल्प रहेगी वहाँ पे, ठीक है। जितने ज़्यादा उसमें क्वेश्चन मुश्किल नहीं होते, वहाँ पे पेपर में बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं। बस फैक्ट ये रहता है कि आप जितना ज़्यादा अच्छी स्पीड बन जाएगी आपकी, आप उतने ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे और उतने ज़्यादा आपके चांसेस सिलेक्शन के हाई हो जाते हैं, ठीक है। सेकंड ये कि आप अपना जो बेसिक्स है वो बहुत स्ट्रांग कर लीजिए अभी से, क्योंकि अगर आप बेसिक्स स्ट्रांग कर लोगे तो आपको क्वेश्चन बहुत आसान लगेंगे, बहुत इजी क्वेश्चन होते हैं, मैं बता रहा हूँ। बस ये है कि आप कई लोग क्या कहते हैं बेसिक अच्छे से नहीं पढ़ते, अर्थमेटिक अच्छे से नहीं पढ़ते, उन पर ध्यान नहीं देते, तो वो थोड़ा मुश्किल लगता है। लेकिन अगर आप बेसिक्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर लोगे, आपके क्वेश्चन आपको इतने ईजी, ज़्यादा ईजी लगेंगे, आपके क्वेश्चन बहुत ईजीली हो जाएंगे सारे और आपके बहुत अच्छा स्कोर आ सकता है वहाँ पर, ठीक है। उसके बाद स्पीड मैथ्स को डेली करिए भाई, क्योंकि मेंस में भी स्पीड मैथ्स आता है आरआरबी में, और प्री में तो आता ही आता है और बहुत ही ज़्यादा नंबर में आता है, तो वो आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसलिए रोज़ पर्टिकुलर टाइम दीजिए सिंप्लीफिकेशन को, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को और नंबर सीरीज को, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं मॉक्स कैसे लगाने हैं। जब भी आप जब भी आप प्री का सिलेबस कवर कर रहे हो तो तीन तो सेक्शनल मॉक लगाने हैं और एक फुल लेंथ का मॉक लगाना है एक हफ्ते में, ठीक है। जैसे एक दिन आपने फुल लेंथ लगा लिया, एक दिन इंग्लिश का सेक्शन लगा लिया, एक दिन क्वांट का सेक्शन लगा लिया, एक दिन मैथ्स का सेक्शन, सॉरी रीजनिंग का सेक्शन लगा लिया। और जब आप प्री का सिलेबस खत्म कर चुके हो तो आपने एक मॉक लगाना है डेली प्री का, और साथ साथ मेंस का प्रिपेयर करना ही करना है आपने, और डेली एक मॉक लगाना है प्री का और मेंस का प्रिपरेशन करना साथ साथ, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपकी प्रिपरेशन प्री की जो है बहुत अच्छी होती चली जाएगी, और फिर जब आपके पास बीस पच्चीस दिन बचेंगे तो आपने तीन चार मॉक लगाने लगाने डेली प्री के। ध्यान दीजिएगा, एक चीज़ और बताता हूँ कि डीआई और पजल जो है काफ़ी लोग इग्नोर कर देते हैं। पजल तो हालांकि काफ़ी लोग पढ़ते हैं और अच्छी भी हो जाती है, बट डीआई पे लोग ध्यान नहीं देते हैं। डीआई और केसलेट पे क्यों मुझे पता नहीं, बट डीआई और केसलेट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, प्री में भी और मेंस में भी अच्छा खासा आता है और बहुत आसान आता है, बहुत आसान आता है। इसलिए ध्यान दीजिएगा कि आप इसको बहुत अच्छे से पढ़ें। अगर आपको नहीं समझ आ रहा है इसकी क्लासेस लगाएं और इस पर थोड़ा ध्यान दें, ठीक है भाई। तो ये थी कंप्लीट स्ट्रैटेजी जिसको आप यूज़ करके आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। इसमें अगर कोई दिक्कत हो तो आप मेरे ग्रुप पे मैसेज करिए, मेरे को टैग कर दीजिए और मेरे को पर्सनल मैसेज भी कर सकते हो इंस्टाग्राम पे, ठीक है। और इंस्टाग्राम पे कर सकते हो, टेलीग्राम पे। ये मेरा यूज़र नेम है अतुल शर्मा रहा, आर ए एच ए और एच ए है, अतुल शर्मा रहा है, तो आर ए एच ए है ये, R A H A H A I, ठीक है। तो आप मेरे को मैसेज कर सकते हो टेलीग्राम पे भी, इंस्टाग्राम पे भी, ठीक है। मैं आपकी हेल्प करूँगा जो भी मैं कर सकता हूँ। तो बस ये है कि यार ये मेन हाई है आपका जो आप यूज़ कर सकते हो, और जो आप प्रिपेयर कर रहे हो उसमें करो ऑलरेडी, कोई चक्कर नहीं है। अगर इसमें से आपको कुछ हेल्पफुल दिखता है तो उसको अपने शेड्यूल में ऐड कर लो, वो मैं कहना चाहता हूँ, ठीक है। एक और चीज़, आप RRB PO का फ्री मॉक टेस्ट लगा सकते हो, मैं जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है। उसको आप क्या कहते हैं प्रैक्टिस मॉक में जाकर लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और कमेंट में भी डाल दूंगा, उसको मॉक टेस्ट लगाइए और देखिए आप कहाँ पर स्टैंड करते हैं। और अगर आप इस शेड्यूल को फॉलो करते हो, मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ कि आप अगले चार महीने में एक नौकरी अपने लिए स्टार्ट कर दोगे, नौकरी के पाथ पर चलना, और वो जनवरी में आपका रिजल्ट इतना पॉजिटिव आएगा, आप बहुत ज़्यादा खुश हो जाओगे, ठीक है। तो अभी से स्टार्ट कर सकते हो, नहीं किया तो बाकी कर रखा है तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है भैया। और प्री की स्ट्रैटेजी हर एक की वीडियो मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उसको देखिए और उसको समझिए और हर एक सब्जेक्ट कैसे पढ़ना है उस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है, थैंक यू सो मच। फिर मिलेंगे जल्दी अगली वीडियो में, जब तक के लिए ऑल द बेस्ट, बाय। तैयारी करते रहिए, बाय।